Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और ये हमारा जो वीडियो है ये क्लास 10th की इंग्लिश के लिए है। तो हम उनके प्रश्न बैंक में जो ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं उनको सॉल्व करवा रहे हैं। तो ये जो वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न चल रहे हैं इन्हीं को आज हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ऑब्जेक्टिव्स इसमें से पूछे गए प्रश्न बैंक में से, लेसन के अंदर से, तो उसी के हिसाब से हम तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए पहला है light the lamp of thy love is a simple prayer written by, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एंटोनिम ऑफ सीनियर इज, कि सीनियर का अपोजिट क्या होता है? तो जूनियर होता है, ठीक है। आगे देखिए, the time of the day when light first appears is called, कि दिन का वो समय जब सबसे पहले प्रकाश आता है क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है डॉन, ठीक है, प्रभात जिसको हम बोलते हैं। आगे देखते हैं, what is the prefix of healthy, यानी कि हेल्दी के सामने क्या प्रीफिक्स लग सकता है? तो अन लग जाएगा, तो हो जाएगा अनहेल्दी, अस्वस्थ, ठीक है। आगे देखते हैं, to change something in something different mean, कि आ, किसी चीज को दूसरे में बदल देना, इसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं ट्रांसम्यूट, ठीक है, परिवर्तित कर देना। आगे देखिए, the opposite word of external is, external का अपोजिट क्या होगा? तो इंटरनल होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, a force that causes bad things to happen, वो बल जिससे बुरी चीजें होती है क्या कहलाता है? एविल, बुराइयां, ठीक है। आगे देखते हैं, the meaning of disciple is, कि डिसाइपल शब्द का क्या मतलब है? यानी कि शिष्य। तो इसके लिए पर्सन, ये दूसरा वाला ऑप्शन पर आप जाइए, a person who believes in, ये आगे भी और था लेकिन ये कट गया है, लेकिन ये आंसर आएगा, ठीक है। आगे देखिए, what is the prefix of finite, finite के सामने उपसर्ग क्या लग सकता है? इन, तो इनफाइनाइट हो गया है ना। प्रीफिक्स मतलब होता है उपसर्ग, जैसे हम अपोजिट बनाते हैं कई बार, सफलता का असफलता, उसी प्रकार। The radiant grace of God illuminating the poet's life means, तो ये जो क्वेश्चन है इनकरेक्ट है क्योंकि इनमें से एक भी ऑप्शन नहीं आ सकता, इसीलिए इसी क्वेश्चन को डबल से फिर से दिया है। तो ये देखिए, the radiant grace of God illuminating the poet's life means, तो इसका आंसर आ जाएगा लाइट दाई रिजरेक्टिंग लैंप, यानी कि जो ईश्वर जो हम पर कृपा दिखाते हैं तो जीवन बदल देते हैं। तो लाइट दाई रिजरेक्टिंग लैंप कि आपका जो प्रकाश है, ईश्वर का जो प्रकाश है वो पुनर्जीवन देने वाला है, ठीक है। The correct meaning of the word thy is, तो दाई एक एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव क्या रहेगा इसका? यूवर रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, what is the meaning of sleep. Sleep का मतलब क्या होता है? तो स्लीप का मतलब होता है स्लम्बर, नींद, ठीक है। आगे देखते हैं, the five senses eyes, ears, nose, tongue and skin means, ये सभी क्या हैं? जो पांच हमारी ज्ञानेंद्रियां हैं, इनको हम बोलते हैं सेंस लैम्प्स, ठीक है। सेंस है हमारे, अपन कहते हैं ना सिक्स सेंस तो होता है किसी व्यक्ति में, नहीं तो पांच तो ये हो गए, और जिसको भविष्य की घटनाएं देखे उसको सिक्स सेंस कहा जाता है। अगला है the correct meaning of the word thine is. तो देखो थाइन क्या है, तो थाइन एक प्रोनाउन है जो किसका अपोजिट है, मतलब किसके समान है, योर्स के समान, ठीक है। तो थाई जो था वो यूअर था, और जो थाइन है वो योर्स है, ठीक है। आगे, आगे देखते हैं, what do you mean by the word soul. Soul क्या है? आत्मा। आत्मा को हम बोलते हैं स्पिरिट ऑफ ए पर्सन, ठीक है। आगे देखते हैं, choose the correct prefix for the word wanted. Wanted का सही प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? अनवांटेड, अन आ जाएगा इसमें, ठीक है। What do you mean by the word darkness. Darkness का मतलब क्या होता है? डार्कनेस का मतलब होता है इग्नोरेंस, अज्ञानता, ठीक है। What is the message of the poem light the lamp of thy love, कि इस कविता, अ, प्यार का दीपक जलाओ, इसका क्या मतलब है? तो देखिए क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। Darkness is the cause of all evils, light is the cause of all evils, knowledge is the cause of all evils, none. देखिए वैसे तो कविता का मैसेज यही है कि जो, अ, अज्ञानता है वही सभी बुराइयों की जड़ है, तो वैसे तो पहला आ जाना चाहिए, लेकिन अगर केवल इसी लाइन का मतलब देखा जाए तो फिर नन भी आ सकता है। तो आप पहला भी लगा सकते हैं या फिर नन भी लगा सकते हैं। पूरे पोएम का अगर मैसेज देखा जाए तो फिर तो यही है कि अज्ञानता ही सारी बुर-, बुराइयों की जड़ है, ठीक है। आगे देखते हैं, antonym of the evil is. तो एविल का एंटोनिम क्या रहेगा? तो एविल मतलब क्या होता है? बुराई। तो बुराई का उल्टा अच्छा है, तो ये देखिए गुड यहीं दे दिया उन्होंने, कई बार आपको दिखेगा ही नहीं, यहीं दे दिया उन्होंने। What do you under mean by the word wondrous. Wondrous का मतलब क्या होता है? अद्भुत। अद्भुत को बोलते हैं फैसिनेटिंग, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा? फैसिनेटिंग आ जाएगा। आगे देखते हैं, in my house with thine own hands, तो इसमें थाइन आएगा, जिन्होंने पोएम पढ़ी वो जानते हैं। अगला है सिटिंग एट द डोर, इसमें क्या आ जाएगा? D double O R, door of my soul. अगला है teach, uh, touch me but once and I will, एक बार स्पर्श करेंगे ईश्वर तो क्या हो जाएगा? वो चेंज हो जाएगा। I will change. All the sense lamp that I did light, जिनको मैंने खुद ने जलाया है ऐसे, अ, सेंस लैंप, तो इसमें लाइट आएगा, ठीक है। ये सब हमारी कविता की लाइन है। All my clay into, देखिए all my clay into thine, देखो अब क्ले का आएगा इसमें गोल्ड आएगा, तो इसमें यहाँ आएगा थाई गोल्ड, ये तो दे भी गलत है, यहाँ आएगा थाई और फिर खालिस्तान में हमारा आ जाएगा गोल्ड आ जाएगा, ठीक है। ये गोल्ड लिख दिया मैंने, आप देख लेना गोल्ड लिखा है। आगे जोड़ी है तो जोड़ी तो ध्वनि के ऊपर है, देखिए लैंप है तो कैंप है, गोल्ड है तो बोल्ड है, थिंग है तो विंग है, क्ले है तो डे है, लाइट है तो हाइट है, ठीक है। तो ये आपके करवा दिया मैंने ऑब्जेक्टिव फर्स्ट लेसन के। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे बताएं मैं आगे के बनाऊं या ना बनाऊं। Thanks for watching.